दोस्तों, वाटर हीटर का यूज़ अधिकतर घरों में पानी को गर्म करने के लिए किया जाता है, लेकिन शायद आप यह नहीं जानते होंगे कि आखिरकार इस वाटर हीटर यानी गीज़र को फैक्ट्री में कैसे बनाते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि आखिर फैक्ट्री में इन गीज़र को कैसे बनाया जाता है। दोस्तों, गीज़र को बनाने के लिए सबसे पहले इसके मेन पार्ट यानी आउटर बॉडी को बनाया जाता है, जिसे बनाने के लिए मेटल शीट का यूज़ किया जाता है। सबसे पहले इस मेटल शीट को रोलिंग मशीन से गुजार कर इसे सिलेंडर का शेप दिया जाता है। अगली प्रोसेसिंग में अब वाटर टैंक को बनाया जाता है, जिसमें गर्म पानी इकट्ठा होता है, जिसके लिए एक गोल प्लेट को हाइड्रोलिक द्वारा पंच किया जाता है, जिससे आधे कटोरेनुमा स्ट्रक्चर बन जाता है। अब आगे इन दो कटोरों को आपस में वेल्ड करके वाटर टैंक तैयार कर लिया जाता है। अब अगली प्रोसेसिंग में इस वाटर टैंक के लीकेज की जांच की जाती है, जिसे हाई वाटर प्रेशर टेक्नोलॉजी द्वारा जांचा जाता है। अगली प्रोसेस में इन टैंक्स को शॉर्ट ब्लास्टिंग प्रोसेस द्वारा गुजारा जाता है, जिससे इस टैंक में उपस्थित सारी गंदगी बाहर निकल जाती है। इस प्रोसेस के बाद इसमें ड्राई कोटिंग की जाती है, जिससे यह गीज़र अधिक सालों तक चल सके, यानी इसकी बॉडी को कोई नुकसान ना हो। अब इन वाटर टैंक्स को आठ सौ पचास डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है, ताकि इसमें उपस्थित वाटर कोटिंग अच्छी तरीके से चिपक जाए। अगली प्रोसेस में इन वाटर टैंक्स की कोटिंग को सुखाने के लिए लगभग इन्हें अड़तालीस ओवर तक ठंडे टेम्परेचर में रखा जाता है। इस प्रोसेस के बाद इन टैंक्स को आउटर बॉडी के साथ अटैच करके इसमें हीटिंग एलिमेंट्स, टेम्परेचर कंट्रोलर और इनलेट व आउटलेट पाइप को भी असेंबल किया जाता है। इसी के साथ टैंक और आउटर बॉडी के बीच इंसुलेटर एजेंट को भी लगाया जाता है, जिससे इसकी हीट बाहर नहीं आती है और पानी ज़्यादा देर तक गर्म रहता है। अब आगे इस वाटर टैंक की अच्छी तरीके से टेस्टिंग की जाती है। इस टेस्टिंग से पास होने के बाद अब इन वाटर हीटर को पैक कर सेलिंग के लिए फैक्ट्री से रवाना कर दिया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह फैक्ट्री में बनाए जाते हैं गीज़र। कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thanks for watching this video.